Hello everyone, tikles academy YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम स्टडी करेंगे how to draw involute of square. तो देखिए जो प्रॉब्लम आज हमें सॉल्व करना है वो आपके सामने है। क्वेश्चन में क्या लिखा है हम पढ़ेंगे। क्वेश्चन में लिखा है draw an involute of a square plane of 30 mm side, also draw the tangent and normal at any point on the curve. तो चलो हम इसका सॉल्यूशन बनाएंगे, लेकिन सॉल्यूशन बनाना स्टार्ट करने के पहले हम आपको ये बता देते हैं कि इन्वॉल्यूट क्या होता है। तो कोई भी अगर सर्कुलर प्लेन हो या पेंटागोनल प्लेन हो या हेक्सागोनल प्लेन हो या स्क्वायर प्लेन हो या सेमी सर्कुलर प्लेन हो या कोई भी टाइप का कंपोजिट प्लेन अगर हो, तो वो प्लेन के ऊपर अगर आप कोई थ्रेड या अगर आप कोई स्ट्रिंग वाउंड कर रहे हैं या अनवाउंड कर रहे हैं, तो वो स्ट्रिंग के लास्ट एंड के पाथ को ट्रेस करते हुए हम जो कर्व बनाते हैं उसी को इन्वॉल्यूट कहते हैं। ठीक है, तो यहां पे जो हमें इन्वॉल्यूट ड्रॉ करना है वो किसका ड्रॉ करना है, स्क्वायर प्लेन का ड्रॉ करना है। क्वेश्चन में लिखा है draw an involute of a square plane. वैसे इसके पहले ऑलरेडी हमने इन्वॉल्यूट ऑफ अ सर्कल कैसे ड्रॉ करना वो लिए थे, तो वो भी वीडियो आप देख सकते हैं, उससे आपको सर्कल का इन्वॉल्यूट ड्रॉ करना आ जाएगा। तो यहां पे हमें स्क्वायर प्लेन का इन्वॉल्यूट ड्रॉ करना है, ये तो कंफर्म हो गया। पूरा इन्वॉल्यूट ड्रॉ करने के बाद उसके ऊपर हमें टेंजेंट और नॉर्मल भी ड्रॉ करना है, ऐसा क्वेश्चन में लिखा है। तो चलो अब हम यहाँ सोल्यूशन ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं। तो सोल्यूशन ड्रॉ करते समय हमें सबसे पहले यहाँ पे स्क्वायर प्लेन ड्रॉ करना पड़ेगा। स्क्वायर प्लेन कितने एमएम साइड का है, तो क्वेश्चन में दिया है कि स्क्वायर प्लेन हमें 30 mm साइड का ड्रॉ करना है। तो चलो यहां पे हम पहले एक स्क्वायर बना लेते हैं 30 mm साइड का। तो ये देखिए हमने यहाँ पे 30 mm साइड का यहाँ पे स्क्वायर ड्रॉ कर लिया है। और अब चलो ये स्क्वायर को नेमिंग दे देंगे। नेमिंग क्या देना वो आपके ऊपर है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम इसको नेमिंग देंगे, हम इसको कहेंगे एंड ए, हम इसको कहेंगे बी, इसको कहेंगे सी और ये एंड को कहेंगे एंड डी। इस तरह से ये हमने 30 mm साइड का स्क्वायर ड्रॉ कर लिए। अब क्या करो, ये स्क्वायर को एक स्ट्रिंग यहाँ पे अटैच करो। जैसा हमने कहा था स्टार्टिंग में कि आ, कोई भी प्लेन के ऊपर एक स्ट्रिंग आपको अटैच करना होता है, वो स्ट्रिंग के लास्ट एंड के पाथ को ट्रेस करते हुए हमें कर्व ड्रॉ करना है। तो क्या करेंगे, यहाँ पे स्ट्रिंग अटैच करेंगे। स्ट्रिंग का लेंथ क्या लेना, तो ये भी हम आपको बताते हैं। तो स्ट्रिंग अटैच करने के लिए ये जो सीडी है, ये सीडी साइड को जो है यहाँ पे एक्सटेंड करो। ठीक है, ये जो सीडी है स्क्वायर का नीचे का साइड, हमने जो है इसको एक्सटेंड करना है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें स्ट्रिंग का लेंथ दिया होता है, तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें स्ट्रिंग का लेंथ नहीं दिया होता है। तो ये क्वेश्चन उन्हीं में से है जिसमें स्ट्रिंग का लेंथ जो है वो यहाँ पे दिया हुआ नहीं है, क्वेश्चन में सिर्फ स्क्वायर का साइड दिया है। अब ये हमने स्ट्रिंग यहाँ पे अटैच कर रहे हैं। ये जो एबीसीडी का ये जो, अ, अ, स्क्वायर का ये जो कॉर्नर डी है, ये डी कॉर्नर से होते हुए हमने यहाँ पे ये स्ट्रिंग अटैच किया है। ये स्ट्रिंग का लेंथ क्या लेना, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये स्क्वायर का सरकमफ्रेंस फाइंड आउट करेंगे या फिर बोलो स्क्वायर का पेरीमीटर फाइंड आउट करेंगे। तो ये जो स्क्वायर है ये 30 mm साइड का है, तो 34 जा कितना होगा, 34 जा 120। तो हम क्या करेंगे, यहां से इधर 120 mm का स्ट्रिंग यहां पे अटैच करेंगे। तो ये देखिए हम यहां पे कंपास ले लेंगे। कंपास में ये स्क्वायर का लेंथ जो है, स्क्वायर 30 एम एम साइड का है ना, तो ये हमने स्क्वायर का लेंथ 30 एम एम ये हमने कंपास में ले लिए। क्या करो, कंपास का सेंटर यहाँ डी कॉर्नर पे रखो, यहाँ से स्टार्ट करो और यहाँ पे इसको 4 टाइम्स कट करो। 4 टाइम कट करने से आपको स्ट्रिंग भी मिल जाएगा और वो स्ट्रिंग 4 पार्ट में डिवाइड भी हो जाएगा। यहाँ से लेके यहाँ तक, अ, जो कटा है, देखो एक्स्ट्रा जो पार्ट है वो हम मिटा देंगे। और ये फाइनली हमने स्ट्रिंग यहाँ पे निकाल लिए है। ये स्ट्रिंग है 120 एम एम का, 34 जा, और इसको नेमिंग दे देंगे। तो यहाँ पे हम कहेंगे ए, इसको हम कहेंगे बी, इसको हम कहेंगे डी, अ, सॉरी सी, और ये है डी, और ये जो लास्ट एंड है, एंड डी, वहीं पे रहेगा पॉइंट पी, जिसके पाथ को ट्रेस करते हुए हमें कर्व ड्रॉ करना है जो होगा इन्वॉल्यूट। ठीक है, तो लास्ट एंड को हमने पॉइंट पी कहा। अब इसके बाद क्या करेंगे, अब इसके बाद आपको स्क्वायर के सभी साइड्स को एक्सटेंड करना है। ठीक है, तो ये देखिए हमने इस तरह से कर लिए। ठीक है, ओके। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या था, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ये स्ट्रिंग। ठीक है, अगर क्वेश्चन में स्ट्रिंग का लेंथ अगर दिया होता तो हमने वही स्ट्रिंग का लेंथ लिए होते जो क्वेश्चन में दिया होता। ठीक है, आगे चल के हम वो वीडियोस भी बनाएंगे जिसमें स्ट्रिंग का लेंथ दिया रहेगा, फिर वो हम स्ट्रिंग का लेंथ शो करेंगे और फिर उसके अकॉर्डिंग सॉल्यूशन बनाएंगे। लेकिन यहाँ स्ट्रिंग का लेंथ नहीं दिया है, इसलिए हमने स्ट्रिंग का लेंथ उतना ही लिया है जितना यहाँ पे स्क्वायर का सरकमफरेंस है। तो ये निकला है 120 एम एम और लास्ट में हमने पॉइंट पी कहा। अब इतना होने के बाद आपको क्या करना है, कंपास लेना है। ये जो स्ट्रिंग है, ये स्ट्रिंग पे ए से लेके पी का लेंथ लो। क्या कहा, ए से लेके पी का लेंथ, ए से पी का लेंथ ले लिए। ये इंपॉर्टेंट है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स यहाँ पे गलती करते हैं, गलती नहीं होनी चाहिए। तो ए से लेके पी का लेंथ हमने ले लिए। अब क्या करो, कंपास का सेंटर ये स्क्वायर के ए के ऊपर र-, रखो। देखो ये स्क्वायर का ए जो है वो यहाँ है ना, तो ए के ऊपर रखो और ये ऊपर ऐसे कट करो। देखो ऊपर ये जो लाइन गई थी उसके ऊपर कट करो, तो ये हमने कट कर दिए। उसके बाद कंपास में बी से पी का लेंथ ले लो। देखो ये बी से पी का लेंथ ले लिए, देखो ये बी से पी का लेंथ ले लिए। और अब कंपास का सेंटर स्क्वायर के बी के ऊपर रखो। देखो यहाँ पे बी है, तो ये जो बी की लाइन जा रही है यहाँ कंपास का सेंटर बी पे रखो और यहाँ पे कट करो। देखो यहाँ पे कट गया। उसके बाद कंपास में सी से पी का लेंथ ले लो। देखो ये सी से पी का लेंथ हमने ले लिए। कंपास का जो सेंटर है वो सी पे रखो, स्क्वायर के सी के ऊपर रखो और यहाँ से जो लाइन जा रही है उसके ऊपर कट करो। तो ये देखिए ये हम उसके ऊपर कट करेंगे, ये देखो यहाँ पे कट गया। इस तरह से हमने क्या किए, यहाँ पे पॉइंट पी के पाथ को ट्रेस करते हुए हमें जो कर्व ड्रॉ करना है वो पॉइंट पी का पाथ हमने इनडायरेक्टली यहाँ शो किया है। तो ये पॉइंट पी का पाथ, तो ये है पॉइंट पी वन, then यहाँ पे है पॉइंट पी टू, ठीक है, यहाँ पे है point that is P three, और ये रहेगा लास्ट में कॉर्नर डी को आके अटैच होगा तो यहाँ हो जाएगा पी फोर, इस तरह से। और अब बस हमें क्या करना है, ये सभी को ज्वाइन करना है, पी से P one, then P two, then P three, ये पी फोर, ये सभी को ज्वाइन करना है। अब इनको ज्वाइन करने के लिए आपके पास तीन ऑप्शंस है। पहला तरीका यह है कि आप चाहे तो फ्रेंच कर्व का यूज करो। फ्रेंच कर्व का यूज करके आप ये, ये जो कर्व है ये ड्रॉ कर सकते हैं, ये पहला तरीका। दूसरा तरीका यह है कि आप इसको चाहे तो फ्री हैंड ज्वाइन करो, फ्री हैंड, ठीक है, बिना फ्रेंच कर्व से आप फ्री हैंड इसको ड्रॉ कर लो। तीसरा तरीका यह है कि आप इसको कंपास से भी ड्रॉ कर सकते हैं। जो आपके पास कंपास है उससे आप ये ड्रॉ कर सकते हैं। वैसे हम आपको यही कहेंगे कि आप कंपास का यूज करो क्योंकि कंपास से बहुत अच्छा बनता है। फ्रेंच कर्व से नंबर ऑफ टाइम जो है वो कम ज्यादा होता है, वो प्रॉपर बन नहीं पाता। तो आपको क्या करना है, कंपास का यूज करना है और कंपास में आपको डार्क पेंसिल जो है वो आपको अटैच करना पड़ेगा और उसका यूज करके ड्रॉ करना पड़ेगा। तो चलो समझ लो कंपास से कैसे ड्रॉ करते हैं। कंपास में लेंथ कितना लेना और कहां से स्टार्ट करना ये आप समझ लो। आपको यहां P से लेके P1, P2, P3, P4 ऐसा नहीं चलना है, आपको P4, P3, P, P2, P1, P आपको ऐसा चलना है, ठीक है, आपको उल्टा चलना है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, कंपास में C से D का लेंथ जो कि स्क्वायर का लेंथ है ये आपको कंपास में लेना है, ठीक है। ये देखो ये CD का लेंथ आपने कंपास में ले लिए। अब आप क्या करो, कंपास का जो सेंटर है वो C पे रखो और D से यहां से एक कर्व ड्रॉ करो। It means P4 से P1 की तरफ एक कर्व ड्रॉ करो। और एक बात ध्यान में रखो, जो आपने यहां पॉइंट्स मार्क किए थे P1, P2, P3, ये वही पॉइंट से पास होना चाहिए। अगर P1, P2, P3 से अगर पास नहीं होता है तो समझ लो आपने ड्राइंग में कुछ ना कुछ गलती की है, ठीक है। तो ये देखिए पहला कर्व हमने ड्रॉ कर लिया है P4 से लेके P3 तक। अब इसके बाद क्या करना है, कंपास में कितना लेंथ लेना है, अब आपको B से लेके P3 का लेंथ लेना है। देखो P3 यहां पे है ना, B से लेके P3 का लेंथ ये कंपास में लेना है। देखो ये B से लेके ये हमने P3 का लेंथ कंपास में ले लिए, ठीक है। अब कंपास का सेंटर B पे रखो और P3 से P2 की तरफ जो है वो ऐसे आर्क ड्रॉ कर दो। अब इसके बाद क्या करना है, A से लेके P2 का लेंथ ले लो। देखो A से लेके P2 का लेंथ कंपास में इतना बड़ा ये जो लेंथ है ये आपको लेना है A से लेके P2 का लेंथ। तो ये हमने A से P2 का लेंथ ले लिया, ठीक है। कंपास का सेंटर A पे रखो और P2 से P1 की तरफ आर्क बना दो। P2 से P1 की तरफ कंपास का सेंटर A पे रखना है। अब आपको क्या करना है, ये D से लेके ये D से लेके P1 का लेंथ लेना है और अब कंपास का जो सेंटर है वो D पे रखेंगे और P1 से P की तरफ आप जो है वो आर्क बना देंगे। तो इस तरह से ये आपको इन्वॉल्यूट ड्रॉ करना है। इन्वॉल्यूट जो है वो आपको डार्क पेंसिल से ड्रॉ करना है, ये आपको ध्यान में रखना है। इन्वॉल्यूट तो हमने बना लिए लेकिन सॉल्यूशन अभी तक पूरा नहीं हुआ, क्योंकि क्वेश्चन में क्या लिखा है, देखो क्वेश्चन में आगे लिखा है also draw the tangent and normal at any point on the curve. ये कर्व के ऊपर आपको कहीं पे भी टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ करना है। अब कहां ड्रॉ करना है ये चॉइस आपकी है। क्वेश्चन में एग्जैक्टली कौन से पॉइंट पे ड्रॉ करना है वो तो दिया हुआ नहीं है, तो आप कहीं पे भी ड्रॉ कर सकते हैं। चलो हम एक काम करेंगे, हम जो है टेंजेंट और नॉर्मल चलो यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। चलो ये पॉइंट पे हम ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट को हम कहेंगे पॉइंट एम। हमें ये एम पॉइंट पे टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ करना है। तो देखो अब जो हम बताने वाले हैं वो जरा आप ध्यान से सुनो, ये काफी इंपॉर्टेंट है। अभी ये हम स्क्वायर प्लेन के लिए सॉल्व कर रहे हैं, आगे चल के हम पेंटागोनल प्लेन और हेक्सागोनल प्लेन के लिए भी सॉल्व करेंगे। उसके लिए भी ये स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट रहेगा कि अगर आपको इन्वॉल्यूट पे कहीं पे भी अगर आपको टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ करना है तो जो पॉइंट पे आपको टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ करना है वो पॉइंट पहले अपोजिट कॉर्नर से ज्वाइन करो। क्या कहा? ये काफी इंपॉर्टेंट है। जो पॉइंट पे आपको टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ करना है वो पॉइंट आप अपोजिट कॉर्नर से ज्वाइन करो। अपोजिट कॉर्नर को ज्वाइन करने से आपको नॉर्मल मिल जाएगा और एक बार नॉर्मल मिल गया तो उसके ऊपर परपेंडिकुलर आप टेंजेंट भी बना सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करना है ना, तो इसका अपोजिट कॉर्नर क्या है? इसका अपोजिट कॉर्नर है कॉर्नर डी, स्क्वायर का अपोजिट कॉर्नर। देखो इसके अपोजिट में डी है ना, तो क्या करो, एम जो है वो डी को ज्वाइन करो, ठीक है। तो एम डी को ज्वाइन करते ही वो हो जाएगा नॉर्मल, और अब इसके ऊपर हम परपेंडिकुलर बना देंगे तो वो हो जाएगा टेंजेंट। तो टेंजेंट ड्रॉ करने के लिए आप क्या करेंगे, प्रोटेक्टर लेंगे और ये प्रोटेक्टर नॉर्मल पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे। तो प्रोटेक्टर का जो सेंटर है वो आप एम पॉइंट पे ले लेंगे और प्रोटेक्टर का जो जीरो डिग्री है वो आप नॉर्मल पे सेट करेंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हम यहाँ पे रखेंगे और यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिए और अब यहाँ पे आप क्या करेंगे, टेंजेंट की जो लाइन है वो आप ड्रॉ कर लेंगे। तो ये देखिए फाइनली हमने यहाँ पे टेंजेंट का लाइन ड्रॉ कर लिया है और इसके दोनों एंड्स पे हमने यहाँ पे एरो भी दिया है। अगर आपके कॉलेज में आपके लेक्चरर एरो देने के लिए कह रहे हैं तो आप भी एरो दो, नहीं तो आप एक सिंगल लाइन ऐसा ड्रॉ करेंगे तो भी चल जाएगा। टेंजेंट के ऊपर हमने लिख लिए टेंजेंट और नॉर्मल के ऊपर हमने लिख लिए नॉर्मल। ये टेंजेंट और नॉर्मल आपको डार्क पेंसिल से ड्रॉ करना है। तो फाइनली क्वेश्चन में जो कुछ भी यहाँ ड्रॉ करने के लिए कहा था वो सब कुछ हमने ड्रॉ कर लिए। क्वेश्चन में कहा था draw the involute of a square plane, तो ये स्क्वायर प्लेन का हमने इन्वॉल्यूट बना दिए। क्वेश्चन में टेंजेंट और नॉर्मल भी ड्रॉ करने के लिए कहा था तो वो भी सॉल्यूशन आपके सामने है। उम्मीद करते हैं कि ये पूरा सॉल्यूशन आपको समझ में आया होगा। ये आपको अपनी ड्राइंग बुक में जरूर ड्रॉ करके देख लेना चाहिए। ये था आज का topic how to draw involute of a square. आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। Thank you very much.